हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का PVR STUDY में। तो बच्चों, आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं, जैसे कि आपको पता है यूट्यूब पर PVR STUDY में ढाई लाख बच्चे जुड़े हैं, तो उसमें से 9th और टेंथ है और एट जो भी बच्चे अभी स्कूल लाइफ में हैं उनके ये क्वेश्चन बहुत सारे होते हैं, प्राय कंपटीशन में भी आते हैं, लेकिन अक्सर वो एकेडमिक वाले पूछते हैं कि सर जब दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे। बच्चों, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि किन्हीं भी दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनंत परिमेय संख्याएँ आप फाइंड कर सकते हो। कितनी? इनफाइनाइट परिमेय संख्याएँ, मतलब इसकी कोई लिमिट नहीं है कि आप कितनी परिमेय संख्या मतलब निकालोगे। जैसे यहाँ पे 10 दे रहा है तो आप कहोगे कि 10 परिमेय संख्या कैसे होगी, तो बच्चों 10 नहीं, आप लाख, 10 लाख, 20 लाख परिमेय संख्या निकाल सकते हो दो परिमेय संख्या के बीच में। यहाँ तक कि एक छोटी सी बात अगर हम आपको बताएँ तो 1 और 2 के बीच में तुम लाखों परिमेय संख्या निकाल सकते हो, लेकिन वो कैसे, क्लास को पूरा एंड तक देखना, सब समझ में आएगा। पहले हम इस क्वेश्चन की बात करें जो स्क्रीन पे है, उसके बाद फिर और ज़्यादा डिटेल में जाएँगे। देखिए साथियों, जब दो भिन्न दी गई हो इस तरह से, उनके बीच में हमें परिमेय संख्याएँ निकालनी हो तो सबसे पहले हम इनको प्यार से ऐसे लिख लेते हैं। ये आपका फर्स्ट फ्रैक्शन हो गया, दूसरा फ्रैक्शन नीचे लिख लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे इनके दोनों के हर अलग-अलग हैं, हर बराबर नहीं है, मतलब डिनोमिनेटर को पहले इक्वल करेंगे। इक्वल करने के लिए क्या करते हैं बच्चों, जो दूसरी भिन्न है उसका जो हर है, मतलब नीचे की गिनती, उससे पहली भिन्न में ऊपर और नीचे दोनों में गुणा करते हैं। ठीक है, ये प्रक्रिया सबसे पहले करते हैं। तो ये माइनस चार बटा ये हो जाएगा दस। इतना सबको समझ में आया। उसके बाद क्या करेंगे, पहली वाली भिन्न का जो हर है, यानी जैसे देखो इसमें पाँच है, इससे क्या करोगे, दूसरी वाली भिन्न में ऊपर नीचे गुणा करोगे। तो बच्चों जब इसको ऐसे करोगे बाबू तो ये आपका हो जाएगा पाँच बटा दस। अब यहाँ पर हमें क्या मिल रहा है, एक नया रूप मिल रहा है। यानी जैसे आपके पापा थे पहले, जब आप नहीं पैदा हुए थे तो लोग आपके पापा को जानते थे, आपको कोई नहीं जानता था। फिर आप भी पैदा हो गए, आ गए, अब आपके पापा बुढ़े हो गए या फिर हमारे पापा हैं बुढ़े हो गए तो वो लोग चल बसेंगे, फिर हम लोग को लोग जानेंगे। तो वैसे क्या हुआ, ये इनकी नई जनरेशन आ गई है। अब इनसे नहीं मतलब है पुराने वालों से, अब हमें इनके और इनके बीच में परिमेय संख्याएँ फाइंड करनी है, मतलब प्राप्त करनी है। अगर इन्हें हम बगल बगल में लिखें कि माइनस चार बटा दस और पाँच बटा दस, इनके बीच में पाँच परिमेय संख्या निकालनी है। तो भाई साहब आप ये दस वस तो छोड़ दो, अगर तुम माइनस चार और पाँच के बीच में दस परिमेय संख्या अंजा दो, ध्यान से देखो पहले, अभी जाना नहीं कहीं, ठीक है, जाना नहीं, पहले समझ लो पूरी बात अच्छे से, कभी नहीं भूलोगे लाइफ में, कभी ना भूलोगे, ठीक है। ध्यान से देखो, आ, इनको थोड़ा सा और इधर लिखो, उधर साइड में मुझे लग रहा है ये बाहर चले जा रहे हैं, हाँ हाँ यहाँ तक ठीक है। तो इनके बीच में परिमेय संख्या कितनी हो सकती, जरा ध्यान से देखो। संख्या रेखा आप लोग पढ़े हो, माइनस चार, इधर माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, और फिर यहाँ आके जीरो और वन, टू, थ्री और फोर। ये हो सकता है ना? बोलो हो सकता है कि नहीं भाई? इसके बीच में संख्याएं होंगी कि नहीं? संख्या रेखा तो तुम पढ़े हो ना, जहाँ पे ये बीच में जीरो होता है, इधर साइड माइनस होता है, इधर साइड प्लस होता है। तो क्या ये दस परिमेय संख्या है इसके बीच में? पहले गिनो, हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, जीरो को भी मिला लिया तब भी क्या हुआ? दस नहीं हुआ ना, दस नहीं हुआ। यानी कि इनके दोनों के बीच में इतनी परिमेय संख्याएं नहीं हो सकती कि दस हो जाएं, क्योंकि हमें दस निकालना था। अब हम क्या करेंगे, देखो इसके कई मेथड हैं बच्चों, ठीक है। हम सबसे पहले वो मेथड बताएंगे जिससे आपके बुक का आंसर मिलेगा। वैसे ये कक्षा आठ की अगर किताब में देखें तो एक्सरसाइज 1.2 का ये क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर चौथा है। तो बच्चे अधिकांश उत्तरमाला मिलाने के चक्कर में परेशान होते हैं, क्योंकि कुछ स्कूलों में ऐसे मास्टर साहब भी होते हैं कि वो उत्तरमाला देख के कॉपी चेक करते हैं, बच्चों को गलत कर देते हैं। तो बच्चों को लगता है यार ये तो गलत है। लेकिन बच्चों किसी भी परिमेय संख्या के बीच परिमेय संख्या निकालने के लिए आपका कई तरीका होता है, उत्तर सब में अलग अलग आता है। यही एक ऐसा टॉपिक है जिसमें अलग अलग आता है, बाकी मैथमेटिक्स में आप कोई भी तरीका लगाओगे उत्तर सब में एक ही आएगा, लेकिन इसमें अलग अलग आता है। देखो पहले इसका थोड़ा गहराई से समझ लो, भागना नहीं, गहराई से इसका मतलब समझ लो। एक्चुअली इसका ये मतलब हुआ कि जैसे अगर मैं तुमसे पूछूं कि बच्चों एक और दस के बीच में कोई तीन संख्या लिखो, तो एक और दस के बीच में मैंने क्या पूछा, कोई तीन संख्या। तो मान लो कि आपका फ्रेंड राहुल ने बता दिया कि सर जी दो तीन और पाँच होगा, ठीक है, ये भी सही है। लेकिन अब उसकी फ्रेंड प्रिया बता रही कि नहीं, इसके बीच में छः नौ मतलब आठ और नौ ये भी होगा। तो भैया ये प्रिया का भी तो सही है, राहुल का भी तो सही है ना। हाँ, उसमें एक कोई दूसरा टपक पड़ा, वो कह रहा नहीं गुरुजी इसके बीच में तो भाई चार भी होगा और पाँच भी होगा, सात भी होगा। तो बताओ क्या किसी का गलत है इसमें से? हाँ, तीन लोगों ने तीन तरह बताया, क्या किसी का गलत है? सबका सही है ना। एक और दस के बीच में ये सारे गिनती हैं कि नहीं, है ना? तो ये तीन तीनों सही है ना। लेकिन अब आपके बुक में मान लो ये वाला दिया है तो कहोगे ये दोनों तो गलत है, तो गलत नहीं होता है। किन्हीं भी दो परिमेय संख्या के बीच में अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं, तो उसके बीच का आप सब तो नहीं लिख पाओगे ना कि सारी लिख दोगे, बीस करोड़ हैं, लाख हैं, दस लाख हैं, तो सब लिख दोगे। आपको तो दो ये चार लिखना है ना, ये इसका मतलब होता है। चलो फिलहाल अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं। तो बच्चों देखो, जैसे ये आपका जो मिल गया माइनस चार बटा पाँच, ये जो भी मिला है, इसका अब हम करेंगे क्या, हमें क्या करना है, हमें निकालना दस परिमेय संख्या। अगर आप देखो तो इसमें थोड़ा सा ही क्या है, गैप है। थोड़ा सा गैप का मतलब समझ रहे हो भाई, आठ परिमेय संख्याएं दोनों के बीच में निकल रही हैं, हमें दस ही निकालना है। एक मेथड तो हम ये पढ़ते हैं कि जितनी परिमेय संख्या निकालनी हो उससे एक अधिक करके गुणा कर देते हैं। जैसे हमें दस परिमेय संख्या निकालनी है तो हम क्या करें इसमें, आ, मतलब ग्यारह से गुणा कर दें, लेकिन हम ग्यारह से गुणा नहीं करेंगे, क्योंकि ऐसा करेंगे तो आपकी किताब का उत्तरमाला नहीं मिलेगा। आपकी किताब किताब का जो उत्तरमाला है इस आधार पर मिलेगा। कैसे, देखो समझो, इसमें आप दो से सिर्फ गुणा करो, बस सिर्फ और सिर्फ दो से गुणा करो ऊपर नीचे दोनों में, ठीक है, दो से। एक बात ध्यान देना, चाहे जिस भी गिनती से इसमें गुणा कर सकते हो लेकिन उसी से भाग भी करना, और जिससे पहले में करना उतने से ही दूसरे में भी करना, ये कर सकते हो, इसमें कोई रोक टोक नहीं है। तो बच्चों इस तरह से आपका ये बन जाएगा दस बटा ये बीस बन जाएगा, ये बन जाएगा भाई साहब माइनस आठ बटा बीस। तो बाबू अब अगर आप देखो तो माइनस आठ और माइनस दस, इसके बीच में ढेर सारा स्पेस हो गया। अब तुम परिमेय संख्या इसके बीच में दस से ज़्यादा भी लिख सकते हो। देखो कैसे, इनको अगर हम यहाँ लिख दें ये माइनस आठ बटा बीस और आ, इनको यहाँ पे लाके लिख दो दस बटा बीस, हमें इनके बीच की परिमेय संख्या निकालनी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नो प्रॉब्लम। आप मुझे ये बताओ, संख्या रेखा पढ़े हो, इसके बीच में माइनस सात बटा बीस होगा, माइनस छः बटा बीस होगा, माइनस पाँच बटा बीस होगा, माइनस चार बटा बीस होगा, और फिर उसके बाद बच्चे आगे ऐसे बढ़ते जाओ। भाई संख्या रेखा तो तुम पढ़े हो ना, नहीं पढ़े हो तो कमेंट करके बताना, संख्या रेखा वाला वीडियो आपको मिल जाएगा। वैसे डिस्क्रिप्शन देखो तो आपको डिस्क्रिप्शन में बहुत सारे वीडियो के लिंक मिल जाएंगे। हाँ तो देखो बच्चों ये होगा ना, ऐसे बढ़ते जाओ, हमें कितना निकालना दस। अभी हम देखो एक दो तीन चार पाँच लिख दिए हैं, क्योंकि ये आ, इसको तो गिनेंगे नहीं, इसके बीच में निकालना है। पाँच हो गया ना, तुम इधर से भी निकाल लो ना यार, ये लो नौ बटा बीस, इधर आओगे क्या होगा, घटेगा ना, आठ बटा बीस, ये सात बटा बीस, छः बटा बीस, अभी इसके बीच में और आएगा, ख़त्म नहीं हुआ, पाँच बटा बीस, चार बटा बीस, तीन बटा बीस, दो बटा बीस, ऐसे होगा ना। लेकिन हमें तो सिर्फ दस निकालना था। आ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गया ना। एक और लिख लो ना इसके बीच में, ये छः बटा बीस भी लिख लो, मैंने लिख लिया है, पाँच बटा बीस लिख लो, यहाँ नहीं जगह यहाँ लिख लो ये, लेकिन आप थोड़ा दूर दूर लिखना जिससे इसके बीच में स्पेस रहे और आप आराम से लिख सको। नीचे नहीं दिख रहा है तो मैं ऊपर दिखा देता हूँ, इसके बीच में एक लिख लेना पाँच बटा बीस, ठीक है, ठीक है ना बच्चों, पाँच बटा बीस समझ में आ गया ना। तो इस तरह से करते हैं जो आपका उत्तरमाला मिलता है। तो आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना, और हाँ भाग के नहीं जाना अभी, बहुत पढ़ना है, चाहे आप क्लास एट में हो, नाइन्थ में हो, टेंथ में हो या कंपटीशन कर रहे हो, ये सब के लिए महत्वपूर्ण क्लास है बाबू, ठीक है। इस बात को तुम गौर से समझना, बिल्कुल प्यार से। देखो ये हो गया, अब तुम एक काम करोगे, वो क्या, अगर तुमसे कोई कहे कि इसके बीच की कोई तीन परिमेय संख्या लिखो, बताओ जल्दी झट से कमेंट करके बताओ, इन दोनों के बीच की कोई तीन परिमेय संख्या लिखो। देखो बता लोगे कि नहीं, सभी बता लोगे ना बच्चे, बता लोगे ना। कोई भी तीन परिमेय संख्या लिखने को बोले तो तुम इसमें से कोई भी तीन पकड़ लो। मान लो मैंने ये ले लिया तीनों, चलो ये तीन हो गई। हाँ आपका कोई मित्र आया थोड़ा गधा टाइप का होकर, नहीं ये तीनों होगा, तो ये भी सही है, वो भी सही है, सब सही है, ठीक है, समझ गए ना। कोई भी प्रकार का टेंशन मत लेना, अगर कोई भी कहीं भी तुमको कंफ्यूजन होगी तो कमेंट करके बता देना। नीचे देखो पूरा दिख रहा है फुल ना, आप कोई दिक्कत नहीं, नंबर वंबर हट गया ना, ठीक है। तो बच्चों इस क्लास को यहीं पे एंड करते हैं। अगर कोई भी आपका डाउट है तो आप कमेंट करके बताना, लेकिन एक क्वेश्चन लिख लो तुम करना उसको। हाँ चलो क्वेश्चन लिखो, एक बटा दो व एक बटा तीन के बीच के बीच पाँच परिमेय संख्या बताओ। इसको हर कोई बच्चा करेगा घर से, ठीक है? कर लोगे ना बाबू? हाँ कोई दिक्कत नहीं ना, हर कोई करेगा इसको, करना जरूर, ठीक है? एक और लिख लो, तीन व पाँच के बीच में नौ परिमेय संख्या। ये दोनों होमवर्क है तुम्हारा, सब लोग करना और फिर ला करके इसी में कमेंट करना। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे फट से सब्सक्राइब कर लो, दोबारा चैनल ना मिलेगा, यूट्यूब पे खोजोगे फिर भूल जाओगे। हाँ नंबर स्क्रीन पे देखो, अभी तक दिख रहा था, वीडियो थोड़ा सा पीछे करो, नंबर स्क्रीन पे नीचे चल रहा था, नोट कर लेना, कोई दिक्कत होगी तो संपर्क करना और बने रहना हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद आपको क्लास देखने के लिए। दोस्तों में शेयर कर देना जिससे कि हर कोई पढ़ सके, जितने ज़्यादा बच्चे पढ़ेंगे उतनी ज़्यादा क्लास हम यूट्यूब पे चलाएंगे बिल्कुल फ्री, ठीक है। लेकिन बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो फिर पढ़ाते नहीं ज़्यादा हम। हाँ सारा वीडियो बना देंगे हर एक क्वेश्चन का, लेकिन तुम शेयर करना अपने दोस्तों में, सबको शेयर कर।